सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel की तरफ से नव वर्ष की शुभकामनाएं। आशा करती हूँ कि आप सभी दीदी एसएचजी को अच्छे से चला रही होंगी और रजिस्टर को भी लिख रही होंगी। अगर आपको रजिस्टर लिखने में कोई भी दिक्कत आ रही है, परेशानी आ रही है, तो आप मुझे इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं और व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और कॉल भी कर सकते हैं। आपको कोई भी दिक्कत होगी रजिस्टर लिखने में, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। वैसे तो दीदी मैंने सारे वीडियो को डाल रखे हैं, आप वीडियो को देखकर रजिस्टर को अच्छे से लिख सकती हैं। रजिस्टर अगर आज से ही सही रहेगा तो आपको सीसीएल करने में कोई दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपका सीसीएल अच्छे से हो जाएगा। और लेखा जोखा रखने से काफ़ी फ़ायदे रहते हैं और पंचसूत्र का पालन भी आप सब दीदी करती रहिएगा। जी हाँ, पंचसूत्र कौन से हैं? साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी और लेखा जोखा। इन पांच सूत्रों को आप सभी जब पालन करेंगी तो आपका समूह कभी भी बंद नहीं हो सकता और सारी योजनाओं का लाभ भी आप सभी पा सकती हैं। जी हाँ, समूह का रजिस्टर अगर सही रहेगा, आप पंचसूत्र का पालन करेंगी तो आपको वरीयता दी जाएगी। जी हाँ, वरीयता आपको सबसे पहले दी जाएगी और आपको रोजगार का अवसर सबसे पहले प्रदान होगा। चलिए दीदी, ज़्यादा ना बात करते हुए आते हैं मेन टॉपिक की तरफ। जी हाँ, अब शासन को भी पता रहेगा बच्चों को पोषाहार और गरीबों को राशन मिला या नहीं। जी हाँ, जानिए क्या हुई है व्यवस्था। स्वयं सहायता समूह की महिला, आप लोग इस बात को ध्यान से सुनें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अब शासन को भी पता रहेगा बच्चों को पोषाहार और गरीबों को राशन मिला या नहीं। जानिए क्या हुई है व्यवस्था। सार्वजनिक वितरण व्यवस्था में पारदर्शिता लाने के लिए शासन स्तर से पहल शुरू हो गई है। अब गरीबों में बंटने वाले राशन और बच्चों को मिलने वाले पोषाहार वितरण की शासन सीधे निगरानी करेगा। पोषाहार वितरण के लिए व्यवस्था लागू कर दी गई है। बच्चों का पोषाहार बच्चों का पोषाहार अब कोटेदार हजम नहीं कर पाएंगे। इसके लिए राशन कार्ड धारकों का मोबाइल नंबर और फोटो पहचान पत्र की कॉपी जुटाई जा रही है। दिया पोर्टल पर लाभार्थियों का यह सभी डाटा फिट किया जाएगा। 15 जनवरी तक सूचना न भेजने पर, जी हाँ, 15 जनवरी तक सूचना न भेजने पर संबंधित, जी हाँ, इनसे संबंधित अधिकारियों का वेतन रोकने के भी निर्देश शासन ने दिए हैं। नई व्यवस्था से गरीबों का राशन हजम करने वाले कोटेदारों में हड़कंप है। आंगनबाड़ी सेंटरों पर दर्ज सभी बच्चों और किशोरियों का डाटा शासन ने तलब किए हैं। जी हाँ, मंगवाए हैं। गौरतलब है कि कोरोना काल के बाद पोषण आहार वितरण व्यवस्था बेपटरी हो गई थी। इसे सुचारू करने के लिए शासन ने दोबारा प्रक्रिया दुरुस्त करनी शुरू कर दी है। पोषण आहार प्राप्त करने वाले बच्चों का डाटा, मोबाइल नंबर, नाम और पता शासन के पोर्टल पर फिट कर दिया जाएगा। पोषण आहार के वितरण के बारे में समय समय पर शासन सीधे, जी हाँ, शासन सीधे लाभार्थियों से फीडबैक लेगा। बाल विकास सेवा, जी हाँ दीदी, बाल विकास सेवा एवं पोषण आहार विभाग के निर्देश की ओर से इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। डीपीओ को इस संबंध में निर्देश मिल गए हैं। इससे पहले कि, जी हाँ, इससे पहले भी शासन ने कोटेदारों से क्षेत्र के 10 10 लाभार्थियों के मोबाइल नंबर मांगे गए थे। तब कोटेदारों ने केवल अपने चहेतों को ही, जी हाँ, केवल अपने चहेतों के नंबर शासन को भेज दिए। फीडबैक के समय कोटेदार के अनुसार ही उन लाभार्थियों ने फीडबैक दे दिया। अब शासन ने सभी लाभार्थियों के मोबाइल नंबर और नाम, पता आदि मांगा है। शासन के इस फरमान के बाद कोटेदारों में, जी हाँ दीदी, कोटेदारों में अब हड़कंप मचा हुआ है, हड़कंप मचा हुआ है। उधर बीपीएल और एपीएल कार्ड धारकों का भी डाटा शासन ने तलब कर लिया है। तमाम जिलों से, जी हाँ, सभी जिलों से गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को सुचारू खाद्यान्न न मिलने की शिकायत मिल रही थी। उत्तर प्रदेश शासन, जी हाँ, उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ के खाद्य आयुक्त ने प्रदेश के सभी जिला पूर्ति अधिकारियों से अंत्योदय, बीपीएल और एपीएल कार्ड धारकों का मोबाइल नंबर और आईडी मांगी है। खाद्य आयुक्त ने 15 जनवरी तक सूचना उपलब्ध नहीं कराने पर आपूर्ति विभाग के जिम्मेदार, जी हाँ, जो उसके जिम्मेदार होंगे वही दीदी, आपूर्ति विभाग के जिम्मेदार अधिकारियों का वेतन रोकने का निर्देश दिया है। उल्लेखनीय है कि गरीबों को कम दाम पर मिलने वाले अनाज की कालाबाजारी, जी हाँ, कालाबाजारी की निरंतर शिकायत रही है। बीते वर्ष अनाज वितरण की निगरानी को शासन ने हर गाँव के 10 कार्ड, जी हाँ, शासन ने हर गाँव के 10 कार्ड धारकों का मोबाइल नंबर मांगा था। इस इसमें से अधिकतर कोटेदारों ने, जी हाँ, इसमें से अधिकतर कोटेदारों ने अपने चहीते 10 कार्ड धारकों का मोबाइल नंबर भेज दिया। यह मोबाइल धारक शासन से पूछने, जी हाँ, शासन से वितरण के बाद बात में पूछताछ होने पर कोटेदारों के मनमाफिक, जी हाँ, कोटेदारों के मनमाफिक जवाब दे रहे थे। इस बार शासन ने सभी कार्ड धारकों का मोबाइल नंबर मांगा है। जिला पूर्ति, जी हाँ, जिला पूर्ति अधिकारी ने सभी पूर्ति निरीक्षकों को जनवरी के पहले सप्ताह ही, जी हाँ, निरीक्षकों को जनवरी के पहले सप्ताह में सूचना उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। और दीदी, पोषा आहार बांटने पर मानदेय अभी मिला नहीं है और मिलेगा। जी हाँ, अभी नहीं मिला, कुछ जगहों पे मिल भी चुका है और अभी मिलने की बात रखी गई है। महिलाओं को मानदेय जल्द से ही जल्द दिया जाएगा। आज की वीडियो में दीदी बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर दें।